हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-11th Physics में बच्चों आज हम बात करेंगे केप्लर के द्वितीय नियम की व्युत्पत्ति, यानी केप्लर के द्वितीय नियम का गणितीय व्याख्या। केप्लर का द्वितीय नियम है क्या बच्चों? किसी भी ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा समान समयांतराल में समान क्षेत्रफल तय करता है। अब आपको थोड़ा सा अटपटा लगेगा, अटपटा नहीं है यार, बहुत सिंपल है। इसको मैं अलग से आपको डायग्राम बनाकर समझाता हूं। मैंने कह दिया कि ये मेरा दीर्घवृत्तीय कक्षा है, यहाँ पे भाई सूर्य है और सूर्य के चारों ओर, सूर्य के चारों ओर क्या करता है, ग्रह चक्कर लगाता है। ग्रह यहाँ पे है, इसकी स्थिति ए है और भाई मान लीजिए मैं कहता हूं कि 10 दिन में ये बी तक पहुंचता है। कितना दिन लगा बच्चों? 10 दिन। तो इसमें जो इसकी रेखा मिलाएगी उसकी कुछ ना कुछ एरिया होगा बच्चों, यानी इस दोनों यहाँ पे बी और ए के रेखा के बीच में कुछ एरिया बन जाएगा। अगले 10 दिन में मान लीजिए सी तक पहुंचता है, सी तक, ये अगला 10 दिन, फिर अगला 10 दिन, यानी बी से सी तक पहुंचने में 10 दिन का समय लगा। फिर बच्चों यहां से डी तक अगले 10 दिन में ये डी तक पहुंच गया। अब इसका भी कुछ ना कुछ एरिया होगा। तो यहां पर केप्लर साहब ने यह बताया कि यदि समय समान है, समान समयांतराल मतलब समय समान है, तो जो मिलाने वाली रेखा है इसके द्वारा जो क्षेत्रफल है वो समान, ब-, मतलब एक प्रकार क्षेत्रफल समान होता है, यानी ये जो रेखाएं हैं समान क्षेत्रफल तय करती हैं। फिर समझने की कोशिश करिएगा, ये काल्पनिक रेखा है, कोई रेखा खींची थोड़ी है, नहीं है, खींची नहीं है भाई, ये सब एक काल्पनिक रेखा है कि बोला यह गया कि किसी ग्रह को सूर्य से मिलाने वाली जो काल्पनिक रेखाएं हैं समान समयांतराल पर समान क्षेत्रफल तय करती है। 10 दिन में ए से बी तक का जो क्षेत्रफल होगा तो अगले 10 दिन में बी से सी के बीच का जो क्षेत्रफल होगा वो बराबर होगा, अर्थात समान समयांतराल में क्षेत्रफल नियत रहता है, यही प्रूव करना है। समान समयांतराल में क्षेत्रफल नियत रहता है, यही प्रूव करना है। फिर समझो, समान समयांतराल में सा-, समान क्षेत्रफल तय करता है, यानी समान समयांतराल में क्षेत्रफल नियत रहता है, यही प्रूव करना है। तो मैंने कहा माना हमारे पास एक ग्रह है जो सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय, यहां पर मान लीजिए सन है बच्चों, सन मतलब सूर्य, सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्तीय कक्षा में घूम रहा है जिसका द्रव्यमान स्मॉल एम है। यानी यहां पे एक छोटा सा ग्रह होगा बच्चों जिसका एम द्रव्यमान है। क्या है? एम द्रव्यमान है, ठीक बच्चों, एम द्रव्यमान है। एम द्रव्यमान का एक छोटा सा ग्रह है, टी समय पर ए पर है और जैसे और समय बढ़ाया तो टी प्लस डेल्टा टी, यानी और समय मान लीजिए यहाँ पे 5 सेकेंड में है तो 5 सेकेंड और जोड़ दो, 10 सेकेंड में बी तक पहुंच जाता है। यानी कि टी समय पर ग्रह की स्थिति ए है बच्चों, तो आगे और समय जुड़ेगा तो ग्रह की स्थिति बी हो जाएगी। अब यहां से यहां तक, यहां से ए से बी तक जाने में डेल्टा टी समय लगा, ये तो सबको पता है ना भाई। समझो टी समय पे आपका ए है, यानी ग्रह की स्थिति ए पर है, और टी प्लस डेल्टा टी थोड़ा और समय बढ़ गया तो आपका बी पर हो गया, यानी बीच का जो समय है वो डेल्टा टी होगा।
ठीक है ना, समझ रहे हो ना, यानी डेल्टी समय में ए से बी तक पहुंचा। अब ए से बी तक पहुंचा तो एक काल्पनिक रेखा है, सूर्य को तो कोई ना कोई काल्पनिक रेखा मिलाएगी, तो उसके बीच का जो एरिया है बच्चों, उसके बीच का जो एरिया है ये इसके छायांकित भाग का एरिया है, यानी त्रिभुज एक प्रकार से एस, एस ए बी या ऐसा भी कह सकते थे ए एस बी, ठीक है, यानी जो आपका ए से बी तक ग्रह पहुंचा है तो उसका जो छायांकित भाग होगा वो त्रिभुज ए एस बी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। क्योंकि हमें सिद्ध यही करना है कि निश्चित समय अंतराल में क्षेत्रफल नियत रहता, मतलब समान समय अंतराल आगे बढ़ते जाएंगे क्षेत्रफल नियत रहता है, यानी सभी का मतलब हर एक समय अंतराल में जो क्षेत्रफल है समान है। समान का मतलब नियत है, बदलता नहीं है। मतलब पांच दिन में मान लीजिए जो एरिया रहेगा अगले पांच दिन में भी वही एरिया, फिर अगले पांच दिन में भी वही एरिया, अगले पांच दिन में भी वही एरिया, मतलब समय यदि समान है तो क्षेत्रफल भी समान है, इसका मतलब नियत है। नियत का मतलब होता है बच्चों बदलाव नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ए से बी तक पहुंचने में जो छायांकित भाग का क्षेत्रफल है वो त्रिभुज ए एस बी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। और त्रिभुज का क्षेत्रफल ये कहता है कि एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। आधार आपका बच्चों ए बी कहलाएगा और ऊंचाई चाहे आप एस ए ले लो चाहे एस बी ले लो, ऊंचाई अभी इसमें लगभग समान है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल को हम यहां पर ए से रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, सदिश है, ठीक है, आपका हो जाएगा वन बाई टू, आधार आपका बच्चों वेक्टर आर और सॉरी आधार ए बी है और ऊंचाई आर है, तो ए बी हमारा ये क्या हो गया बच्चों आधार, आधार गुणे ऊंचाई। त्रिभुज का क्षेत्रफल ही होता है आधार गुणे ऊंचाई, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुणे ऊंचाई। क्या होता है बच्चों? आधार गुणे ऊंचाई। अब चूंकि आप लोगों को पता होगा भी बराबर क्या कहलाता है, दूरी बटा समय। भी बराबर क्या कहलाता है बच्चों? दूरी बटा समय। तो दूरी कहां से कहां तक पहुंचा? ए से बी तक, ए से बी तक दूरी पहुंचा है ना, यानी विस्थापन हुआ ए से बी तक। समय आपका बच्चों डेल टी, समय आपका डेल टी, समझ रहे हो। तब यहां से मैं आपसे कह दूं कि ए बी का मान बताओ, तो कहोगे सर ए बी का मान पक्षांतर करने से तो आ जाना है, V delta, V del T, ठीक है, वी डेल टी। अब इसको अपन क्या करेंगे सर, मान रख देंगे, इसलिए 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 डेल ए बराबर one by two vector R into ये आपका हो जाएगा V del T, delta T इसको पढ़ते हैं, ठीक है बच्चों, ये आपका वेक्टर फॉर्म हो गया। अब यहां से मैं कुछ पक्षांतर कर दूं, जरा थोड़ा सा ध्यान रखना, पक्षांतर करूंगा क्या आएगा आपका, ये है क्षेत्रफल बच्चों, समय इधर आ जाएगा तो बचेगा क्या, one by two, one by two R भी, ठीक है, आर गुणा भी, आर गुणा भी एक प्रकार से क्रॉस प्रोडक्ट भी लग रहा है, ठीक है। यहां तक क्लियर है? चलते चलें, सदिशों का ये सदिश गुणनफल होगा भाई साहब, अदिश गुणनफल तो हो नहीं सकता है। अब चूंकि आप लोगों को एक फार्मूला पता होगा, चूंकि आप लोगों को एक फार्मूला पता होगा कि भाई साहब यदि हम इसको संवेग बदलना चाहें तो द्रव्यमान गुणे वेग होता है, होता है ना। तो इस फार्मूले को अरेंजमेंट करने के लिए अपन दो का भाग m के साथ कर देंगे और m का भाग हमने जबरदस्ती किया है तो यहाँ पर m का गुणा कर देंगे। M का जब गुणा करेंगे बच्चों तो ये आपका, ये आपका संवेग हो जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा one by two M, one by two M R cross यहाँ पे बच्चों पी हो जाएगा। क्योंकि आप लोगों ने फार्मूला पढ़ ही लिया है, फार्मूला पढ़ ही लिया है, ठीक है। अब थोड़ा सा समझिएगा, ये आपका बच्चों आर क्रॉस पी हो गया, ये आपका रेखीय संवेग है। कौन सा संवेग है बच्चों? रेखीय संवेग है। कौन सा संवेग है? रेखीय संवेग। अभी क्या क्या लगाया आप लोगों को मन में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो ही गया होगा, है ना। सबसे पहले मैंने ये त्रिभुज का क्षेत्रफल लिया बच्चों, त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई, तो ये आपका ये भी आधार है, ऊंचाई है। वेग से निकाला यानी कितना विस्थापन हुआ ए से बी तक बटे समय, यही तो हो जाएगा, यानी चाल है एक प्रकार से वेग विस्थापन बटा आपका समय अंतराल। अब यहाँ से विस्थापन निकल कर आ गया तो इस पे वैल्यू पुट कर दिया बच्चों, तो यहाँ पे ये आपका आ गया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब डेल टी, डेल टी को अपन यानी अल्प समय है डेल टी है ना, चाहे इसको डेल्टा कहो या डेल पढ़ो, हम तो डेल ही पढ़ते हैं शॉर्टकट में। डेल टी आपको इधर आ गया बच्चों, है ना। अब ये आपका हो गया। अब इसको हमको संवेग बनाना है तो द्रव्यमान को गुणा भी कर दिए, भाग भी कर दिए। अब देखना थोड़ा सा, थोड़ा समझिएगा कि चूंकि आपने पढ़ा होगा बच्चों कोणीय संवेग, कोणीय संवेग, कोणीय संवेग का फार्मूला पढ़ा है आपने कि कोणीय संवेग बराबर होता है आर क्रॉस पी। क्या होता है बच्चों? R cross P, R cross P. इसलिए क्षेत्रफल बटा समय अंतराल बराबर, यहाँ पे बच्चों आर क्रॉस पी दिख रहा है ना, इसके जगह हम लिख देंगे ये आपका एल हो जाएगा और टू एम नीचे ही रहेगा, ठीक। अब इसको नियतांक कैसे सिद्ध करेंगे कि ये नियत कैसे है, तो ध्यान रखना बच्चों, कोणीय संवेग तभी बदलता है जब उस पर बाह्य बल लगाते हैं, लेकिन ग्रह पर हम कोई बाह्य बल नहीं लगाते हैं, ग्रह पर हम कोई बाह्य बल नहीं लगाते हैं, चूंकि ग्रह पर कोई बाह्य, ग्रह पर कोई बाह्य बल, बाह्य बल आघूर्ण आरोपित नहीं होता, आरोपित नहीं होता। भाई देखो, आपका जो कोणीय संवेग है तभी बदलेगा जब बाह्य बल आरोपित किया जाएगा, बाह्य बल आघूर्ण हो जाएगा। लेकिन जब ग्रह पर कोई बल ही नहीं लगा रहे हैं बाह्य बल, तो उसमें बाह्य बल आघूर्ण ही नहीं है। अतः, अतः जो ग्रह का, ग्रह का कोणीय संवेग, ग्रह का कोणीय संवेग, ग्रह का कोणीय संवेग नियत रहता है। और जब बच्चों कोणीय संवेग नियत है, ये एल का मान नियत है, तो आपका क्षेत्रफल का मान भी क्या हो जाएगा, नियत हो जाएगा। इस प्रकार, इस प्रकार, इस प्रकार एल ए क्या होगा बच्चों, नियतांक। एल ए क्या होगा, नियतांक होगा। और जब ये नियतांक है तो ये अतः, अतः समय के साथ जो क्षेत्रफल है बच्चों वो भी नियत रहता है, ये भी एक नियतांक होगा। और यही हमें प्रूव करना था केप्लर के द्वितीय नियम में कि समान समय अंतराल पर समान क्षेत्रफल तय करता है, मतलब समान समय अंतराल पर क्षेत्रफल नियत रहता है। यही केप्लर का द्वितीय नियम है। ठीक है, चीजें क्लियर है बच्चों। थोड़ा सा समय लगा, 10 मिनट का समय लगा। इन सारी चीजों को नोट्स के माध्यम से प्रोवाइड किया जाता है। Shiv coaching classes में जो बच्चा पहली बार आया है तो नोट्स जरूर ले ले, कंटेक्ट नंबर ले लो भैया, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine, ये मेरा पर्सनल नंबर है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करें, नोट्स लें, प्रॉपर रूप से तैयारी करें। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।